हेलो एवरीवन, आज है सेकंड फरवरी और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Berger Paints के बारे में। देखिए, Berger Paints के नतीजे आ चुके हैं क्वार्टर थ्री के और नतीजे उतने ज़्यादा अट्रैक्टिव नहीं है। वीडियो में हम उसके बारे में डिस्कस भी करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो पाँच सौ चालीस रुपये का शेयर है Berger Paints का। देखिए, पेंट इंडस्ट्री की बात करें तो दिग्गज कंपनी है एशियन पेंट्स, उसके बाद आती है Berger Paints हो गया, इंडिगो हो गया, और भी कई सारी है, नेरोलैक हो गया, वो बाद में आती है। लेकिन Berger Paints ने काफ़ी अच्छा मूव दिखाया था, लेकिन अभी लगातार ये टूट रहा है। एक महीने में छः परसेंट से ज़्यादा टूट चुका है। और अगर एक साल की अगर हम बात करें तो पिछले एक साल में Berger Paints में सत्ताईस परसेंट जितनी गिरावट है और एक साल का जो सबसे बड़ा लो इसने बनाया है वो अभी बनाया है। इससे पहले भी अगर आप देखो तो एक बहुत बड़ा करेक्शन इसने दिखाया था, फिर बाउंस बैक भी उतना बड़ा है, लेकिन उसके बाद लगातार ये टूट ही रहा है। इवन अगर आप तीन साल की भी बात कर लो तो पिछले तीन साल में Berger Paints का जो शेयर है उसमें एक परसेंट की अभी भी गिरावट है। मतलब आप सोचो कि कोविड के वक्त अगर ये टूटकर चार सौ रुपये तक गया था, काफी बड़ी गिरावट थी तब वक्त, लेकिन उसके बाद बड़ी रफ्तार पकड़ी थी, आठ सौ पैंसठ रुपए तक गया था ये। लेकिन उसके बाद अगर आप देखो तो लगातार ये टूट रहा है। बीच बीच में अगर थोड़ी बहुत तेजी भी दिखाने की कोशिश करी तो वो ज़्यादा सस्टेन नहीं कर पाया और हमेशा टूटता चला गया। और ये वाकई में काफ़ी बड़ी गिरावट कह सकते हो आप। तीन साल में भी अगर हम कहो तो तीन साल में भी गिरावट देखने को मिल रही, जबकि फंडामेंटली कंपनी स्ट्रांग है। Berger Paints देखा जाए तो लार्ज कैप कंपनी है, फिफ्टी थ्री थाउजेंड करोड़ से भी ज़्यादा का इसका मार्केट कैप है। वॉल्यूम अगर देखा जाए तो सिर्फ सात लाख का रहा आज के दिन में, लेकिन कल वॉल्यूम आपको बढ़ते नजर आ सकते हैं। उसका सिंपल रीजन यहां पर यही है कि आज इनके जो नतीजे आए हैं वो मार्केट क्लोज होने के बाद आए हैं और जो नतीजे आज देखने को मिले उसका इम्पैक्ट कल हमें देखने को मिलेगा इसके शेयर प्राइस में। Berger Paints अगर आप देखो तो क्वार्टर थ्री के नतीजे आ चुके हैं, बीस परसेंट का डिक्लाइन है प्रॉफिट में, दो सौ करोड़ का इनका प्रॉफिट हुआ है, दो सौ करोड़ का डिक्लाइन तो है, काफी बड़ा डिक्लाइन है। अगर हम यहां पर देखें तो पिछले साल इनका ढाई सौ करोड़ का प्रॉफिट था, पिछले साल इसी क्वार्टर में ढाई सौ करोड़ का था इनका, और इस बार ये काफी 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 कम हुआ है। इवन पिछले क्वार्टर में भी इनका जो प्रॉफिट था वो दो सौ बीस करोड़ के आसपास हमें देखने को मिल रहा था। तो देखा जाए तो इनका प्रॉफिट कम हुआ है। इतना ही नहीं, अर्निंग बिफोर इंटरेस्ट टैक्स अगर वगैरह अगर हम बात करें तो यहाँ पर भी अगर आप देखो तो टेन परसेंट का ड्रॉप हमें देखने को मिल रहा है। तो कंपनी के खर्चे काफी ज्यादा बड़े हैं, ऐसा आप कह सकते हो यहाँ पर। इतना ही नहीं, Berger Paints में अगर आप देखो तो company noted noted that the decorative business showed decent growth in the quarter in spite of extended monsoon, very high base effect and short festival season compared to the corresponding quarter last year. उनका यही कहना है कि पिछले साल के मुकाबले इस बार जो उनका फेस्टिवल सीजन रहा वो थोड़ा सा कम रहा।
लेकिन फिर भी देखो इस क्वार्टर से उम्मीद रहती है, दिसंबर क्वार्टर से अच्छी खासी उम्मीद रहती है लोगों को कि भैया यहाँ पर अच्छा खासा बिजनेस आएगा, खास करके पेंट इंडस्ट्रीज में, क्योंकि फेस्टिवल सीजन होता है यहाँ पर। लेकिन इस बार ऐसा नहीं हुआ, यहाँ पर इनके रेवेन्यू कम हुए, इवन छः हज़ार सॉरी दो हज़ार छः सौ पचानवे करोड़ के आसपास के इनके रेवेन्यू रहे, जो पिछले क्वार्टर में 2670 करोड़ थे, मतलब एक परसेंट का ही जंप आया है रेवेन्यू इनके रेवेन्यू में। लेकिन प्रॉफिट में पिछले क्वार्टर के मुकाबले डिक्लाइन आया है तकरीबन तकरीबन साढ़े आठ परसेंट का, पिछले साल के मुकाबले बीस परसेंट का। और यही वजह है कि शेयर शायद कल आपको उतना स्ट्रांग मूव दिखाता हुआ नजर ना आए। Berger Paints अगर आप देखोगे तो according to money control user पच्चीस परसेंट लोग कह रहे हैं कि बेचो, सेवेंटी फाइव परसेंट लोग कह रहे हैं खरीदो। मेरी क्या रिकमेंडेशन है वो भी मैं आपको वीडियो में आगे जरूर बताऊंगा। लेकिन उससे पहले अगर हम बात करें कंपनी को लेकर, तो कंपनी साल में एक बार डिविडेंड पे करती ज़रूर है, लेकिन अगस्त महीने में, सितंबर महीने में जनरली ये देखने को मिला है हमें। और पिछले साल तीन रुपये दस पैसे का डिविडेंड पे किया था। इस बार नतीजे आए हैं लेकिन डिविडेंड को लेकर कोई अनाउंसमेंट नहीं हुई है। रेवेन्यू अगर आप देखो तो इनके बढ़ते हुए रेवेन्यू हमें देखने को मिले हैं और ये कि अच्छी बात है। ये 2022 में इनके 8,760 करोड़ के आसपास के रेवेन्यू रहे और अभी 23 में इनके रेवेन्यू 10,000 करोड़ से भी ज़्यादा देखने को मिलेंगे, क्योंकि क्वार्टरली 2,600 करोड़ के आसपास के तो रेवेन्यू उनके ऑलरेडी देखने को मिल ही रहे हैं। जहां तक बात करें प्रॉफिट्स की, तो प्रॉफिट भी डेफिनेटली हर साल बढ़ते हुए हमें नजर आए। 829 करोड़ का प्रॉफिट 2022 में रहा, लेकिन इस बार थोड़ा सा कम है। लेकिन फिर भी मुझे लगता है कि जब साल खत्म होगा तो इनका जो प्रॉफिट होगा वो 2022 के मुकाबले ज़्यादा ही होगा। Berger Paints अगर हम देखने की कोशिश करें तो कंपनी का 64 का पी रेशियो थोड़ा सा महंगा ज़रूर है और इसीलिए 26% एनालिस्ट आपको खरीदारी करने की बात कर रहे हैं। जहाँ तक बात है शेयर होल्डिंग की, तो शेयर होल्डिंग में प्रमोटर के पास 75% की होल्डिंग है, 1.12% म्यूचुअल फंड, 1.80% डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन, 11.11% एफआईएस के पास है। रिटेल्स और अदर्स के मिलाकर 10.96% की होल्डिंग है, जिनमें से रिटेल इन्वेस्टर्स 8.14% की होल्डिंग अपने पास रखे हुए हैं। देखो Berger Paints मेरे हिसाब से कंपनी काफ़ी अच्छी है, ठीक है, लेकिन तभी खरीदना चाहिए जब सस्ता हो और मार्केट उस हिसाब से पोजीशनड हो। हाल फिलहाल का जो केस सिनारियो है उसको देखकर लगता है कि नतीजे जो अच्छे नहीं आए हैं उसका थोड़ा सा इम्पैक्ट तो पड़ेगा इनको, ठीक है, और शॉर्ट टर्म की ही ये पेन होगा। लॉन्ग टर्म में मुझे लगता है कि डेफिनेटली यहाँ पर पोटेंशियल है। देखिए समझिए कि सरकार का अभी बजट में भी सरकार ने अनाउंसमेंट किया है कि काफ़ी ज़्यादा स्पेंडिंग वो करने वाला है इंफ्रास्ट्रक्चर में, और ऐसे में देखो पेंट इन पेंट वाली कंपनी जो है डेफिनेटली उसकी ज़रूरत पड़ेगी यहाँ पर। और जहाँ तक मुझे लगता है Berger Paints कंपनी अच्छी है, इंफ्रा शेयर्स अगर धीरे धीरे ग्रो करेंगे, इवन इंफ्रा के प्रोजेक्ट धीरे धीरे बढ़ते नजर आएंगे, और इवन अगर हम बात करने जाए Berger Paints को लेकर, इवन पूरी पेंट इंडस्ट्रीज को लेकर, तो मैं मानता हूं कि पोटेंशियल है। डेफिनेटली पहली पसंद तो एशियन पेंट्स ही होगा, लेकिन उसके बाद अगर आप चाहो तो Berger Paints पे नज़र रख सकते हो। लेकिन हाँ, 540 बाइंग का लेवल मेरे हिसाब से नहीं है खा सके इस नतीजे के बाद। तो मुझे लगता है कि बाज़ार भी थोड़ा सा उतने अच्छे मूड में नहीं नज़र आ रहा है और नतीजे भी इनके उतने अच्छे नहीं आए हैं। तो शायद जो खरीदारी के मौके अब आपको यहाँ पर ढूंढने चाहिए वो 480 रुपये के आसपास ढूंढने चाहिए। साढ़े चार सौ से 480 रुपये का जो रेंज है वहाँ पर, पर आपको खरीदारी के मौके ढूंढने चाहिए। और देखो कोविड के वक्त इसने जो लो बनाया था वो 400 रुपये का लो बनाया था, तो वहाँ तक तो नहीं जाएगा ये, और अगर टूटेगा भी तो मेरे हिसाब से लगता है कि साढ़े चार सौ से 480 रुपये के आसपास का जो रेंज होगा आपके लिए वो बाइंग के लिए अट्रैक्टिव साबित हो सकता है। Berger Paints मैं लॉन्ग टर्म के लिए रिकमेंड करूंगा। मुझे लगता है कि लॉन्ग टर्म में पोटेंशियल ज़रूर है इसमें कि एक अच्छी खासी तेज़ी आप देख सकते हैं और नज़र होनी चाहिए Berger Paints के ऊपर भी। हाँ, काफ़ी लोग ये आर्ग्यूमेंट भी करते हैं कि ये दूसरा एशियन पेंट्स बनेगा, तो मेरे हिसाब से अभी तो मैं उसके बारे में नहीं कोई कमेंट करूंगा, लेकिन पोटेंशियल ज़रूर है कि एशियन पेंट्स के बाद की जो मा, मार्केट शेयर है, मार्केट कैप्चर है, वो ये कर रहा है, वो करता रहेगा आने वाले दौर में। तो वीडियो को यहीं पे एंड करूँ उससे पहले एशियन पेंट्स के बारे में भी देखें तो यहाँ पर भी हमें काफ़ी ज़्यादा गिरावट देखने को मिली है। तीन हज़ार रुपये का शायद दो हज़ार सात सौ रुपये पर आ चुका है और काफ़ी ज़्यादा टूटा भी है। और अगर आप चाहते हैं कि मैं एशियन पेंट्स के ऊपर भी एक डिटेल वीडियो बनाऊं तो कमेंट में एशियन पेंट्स जरूर लिखेगा। जितनी ज़्यादा कमेंट आएगी उतना जल्दी वीडियो आएगा। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करें। चैनल अगर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Berger Paints के बारे में और रिजल्ट्स के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.